नमस्कार दोस्तों, BPS academy के चैनल पर मैं आपका स्वागत करता हूं। आज हम ntt ECCE के पेपर नंबर पाँच, जो कि है Educational Psychology, उसके बारे में बात करेंगे। Educational Psychology, जैसा कि आज आप जानते हैं, Educational Psychology मतलब होता है शिक्षा मनोविज्ञान। अब शिक्षा मनोविज्ञान क्या होता है, इसका scope क्या-क्या है, इसकी परिभाषाएं क्या-क्या है, इसके अलावा हम बात करेंगे आज attention के ऊपर, जो कि है ध्यान, और interest के ऊपर। तो आज ये टॉपिक हमारे रहेंगे इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले हम बात करते हैं Educational Psychology, यानी कि शिक्षा मनोविज्ञान। अब ये शिक्षा मनोविज्ञान क्या होता है? जैसा कि आप जानते हैं कि एजुकेशन और साइकोलॉजी ये दो अलग-अलग ब्रांचेज हैं, ये दो अलग-अलग चीजें हैं, बट इन दोनों का बहुत गहरा रिश्ता है एक दूसरे के साथ। वैसे तो साइकोलॉजी के अंदर हम आ, मानसिक रोगों के बारे में और मानसिक जो क्रियाएं होती हैं उनके बारे में पढ़ते हैं, मेंटल एक्टिविटीज़ के बारे में पढ़ते हैं जो एक इंडिविजुअल व्यक्ति के साथ होता है। बट जब हम एजुकेशन के अंदर इसको अप्लाई करते हैं, जब हम एजुकेशन फील्ड के अंदर यानी शिक्षा के क्षेत्र के अंदर जब हम इसको इम्प्लीमेंट करते हैं, तब साइकोलॉजी का Educational Psychology कहलाती है। ये बेसिकली कवर करता है बच्चे का जो विकास होता है अर्ली एज से लगाकर, बच्चा बहुत छोटा होता है उस समय से लगाकर जब वो बड़ा होता है, मैच्योर होता है, उन सारे फैक्टर्स को इन्वॉल्व करते हैं। उसके उस बच्चे का बिहेवियर कैसा होगा, वो कौन कैसे सीखेगा, उसकी क्षमताएं क्या-क्या होता है, उसका एटीट्यूड क्या रहेगा, उसको रुचि किन विषय के अंदर रहेगी, और साइकोलॉजी के अंदर जो अलग-अलग प्रॉब्लम आती है, एजुकेशन के अंदर जो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम आती है, उनके सॉल्यूशंस का भी समाधान Educational Psychology के अंदर मिलता है। तो मनोविज्ञान आजकल शिक्षण कार्य अधिकतर मनोविज्ञान व विभिन्न सिद्धांतों के निर्भर करता है। शिक्षा के क्षेत्र में मनोविज्ञान के नियमों, सिद्धांतों आदि का प्रयोग किया जाने लगा है। अब ये जो Educational Psychology है, इसके अंदर इसकी जो डेफिनेशन हम कुछ जो स्पीकर्स हैं उनकी डेफिनेशन को देख लेते हैं एक बार। सबसे पहले क्रो एंड क्रो की जो डेफिनेशन है वो कहते हैं education psychology describes and explains the learning experience of an individual from birth to old age. यानी कि शिक्षा शिक्षा मनोविज्ञान जन्म से वृद्धावस्था और वृद्धावस्था तक व्यक्ति के सीखने की अनुभूतियों की व्याख्या करता है। ठीक है, इसका मतलब Educational Psychology में बच्चे के बर्थ से लगाकर, जन्म से लगाकर उसके जो बुढ़ापे तक वो जो भी सीख रहा है, वो जिस जिस तरह से अपने आप को प्रेजेंट कर रहा है, उसकी जो व्यक्तित्व का विकास हो रहा है, वो सब कुछ Educational Psychology के अंदर आता है। अब इसके अंदर एक और डेफिनेशन है जो कि है स्वरे एंड टेलफोर्ड की। ये कहता है कि the major concern of education psychology is learning. It is that field of psychology which is primarily concerned with the scientific investigation of psychological aspect of education. यानी कि इसके अंदर हम इन्वेस्टिगेट करते हैं, हम पता लगाते हैं साइंटिफिक जो एस्पेक्ट्स हैं, साइंटिफिक जो तरीके हैं एजुकेशन के साइकोलॉजी से जुड़े हुए, उनके ऊपर हम रिसर्च करते हैं। इसके अलावा बहुत सारी डेफिनेशंस हैं, जैसे एक ट्रो की डेफिनेशन है जिसमें वो कहते हैं कि शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षिक परिस्थितियों के मनोवैज्ञानिक पक्षों का अध्ययन करता है, यानी कि education psychology is study of psychological aspect of the education situations. फिर एक स्किनर की डेफिनेशन भी बहुत अच्छी है, वो कहते हैं कि शिक्षा मनोविज्ञान विज्ञान की वह शाखा है जो सिखाने और सीखने से के साथ संबंधित है, यानी कि education psychology is that branch of science which deals with teaching and learning. तो ये कुछ Educational Psychology के कुछ डेफिनेशन थी जो मैंने आपको बताई। आप बुक के अंदर पढ़ेंगे तो आपको और डेफिनेशन मिल जाएंगी। अब हम बात करते हैं कि इसका scope क्या क्या है और इसका स्टडी किन किन जगहों पे होती है। तो इसका scope की जहां तक हम बात करते हैं तो इसका scope है सबसे पहले हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट के अंदर, यानी कि अगर प्रॉपर एजुकेशन, इसको हम पहले समझते हैं कि proper education of a child can go only when a teacher is well acquainted with heredity and environment of the child. एक बच्चे को तभी ढंग से सिखाया जा सकता है या पढ़ाया जा सकता है जब शिक्षक को उसके बैकग्राउंड के बारे में पता हो, उसके एनवायरनमेंट के बारे में पता हो कि बच्चा कहाँ से आ रहा है, किस क्षेत्र से आ रहा है, इसके फैमिली बैकग्राउंड क्या है, हेरिडिटी क्या है, तब उस बच्चे को ज़्यादा अच्छे से सिखाया जा सकता है। तो वो भी स्टडी इसी के अंदर होती है। दूसरा है इसके अंदर इंटेलिजेंस एंड मैच्योरिटी। जब बच्चा पैदा होता है वो तब से ही अपने आसपास के वातावरण के प्रति रिस्पॉन्स देना शुरू करता है, यानी रिएक्ट रिएक्शन देना शुरू करता है, और ये रिएक्शन उसका कंटिन्यू रहता है जब तक वो मैच्योर होता है। In fact this plays a great part in education of a child. If the environment is healthy the education is bound to be healthy. अगर आपका वातावरण हेल्दी है, क्योंकि बच्चा वातावरण के ही प्रति रिस्पॉन्ड करता है ना, जैसा कि अभी मैंने बताया कि वातावरण के प्रति बच्चे का रिएक्शन जो होता है उसी से वो सीखता है। तो अगर वातावरण हेल्दी होगा तो बच्चे की एजुकेशन भी हेल्दी ही होगी, एजुकेशन अच्छी होगी। तो ये भी एक शिक्षक की जिम्मेदारी है कि वो बच्चे को एक हेल्दी और प्रॉपर एटमॉस्फेयर प्रोवाइड करे, एनवायरनमेंट प्रोवाइड करे, एक ऐसा वातावरण प्रोवाइड करे जो सीखने के लिए उपयुक्त हो। और उसके अलावा वो बच्चे को टाइम टू टाइम जांच करे कि वो बच्चा प्रॉपर सीख रहा है या नहीं सीख रहा है, क्योंकि अगर वो नहीं सीख रहा है इसका मतलब एनवायरनमेंट में या वातावरण में कहीं कुछ कमी है या प्रॉपर नहीं है बच्चे के लिए वो एनवायरनमेंट। तो ये होता है, ये हमारा हो गया दूसरा पॉइंट जिसमें लिखा है intelligence and maturity. Third point है principles of principle of teaching of education.
देखिए, science is a very very birth the child starts acquisition education, the process of learning start from birth. अब जैसे बच्चा जब पैदा होता है तब से ही वो सीखना शुरू करता है, ये हम जानते हैं। तो जब वो वातावरण के थ्रू जब सीखता है या दूसरी चीज़ों के थ्रू जब सीखता है तो बच्चा सबसे पहले इमिटेट करना सीखता है, यानी नकल करना सीखता है। और फिर धीरे धीरे स्लोली एंड ग्रेजुअली जैसे जैसे वो बड़ा होता है वो ऑब्जर्वेशन करना भी सीखता है, वो ऑब्जर्वेशन के थ्रू भी सीखना शुरू करता है, इंटरेक्शन के थ्रू भी सीखना करता है और बहुत सारे तरीकों से सीखता है। तो Educational Psychology स्टडी करता है उन प्रॉब्लम्स के बारे में जिसकी वजह से बच्चे की जो लर्निंग है वो टफ हो रही है। तो बच्चे की लर्निंग को कैसे सिंपल किया जा सकता है, कैसे आसान बनाया जा सकता है और वो कौन से प्रिंसिपल्स हैं जिससे कि टीचिंग और बहुत सिंपल हो जाए और बच्चे को ज़्यादा टाइम तक चीज़ें अच्छी रहे और उसका जो attention स्पैम है, जो उसका ध्यान है, वो ज़्यादा टाइम तक पढ़ाई की तरफ लगा रहे। फिर एजुकेशन काउंसलिंग का इसका scope आता है गाइडेंस एंड काउंसलिंग के अंदर। अब जैसा कि आप जानते हैं गाइडेंस एंड काउंसलिंग आपका जो गाइडेंस एंड काउंसलिंग मार्गदर्शन है, निर्देशन है, उसके अंदर ये जनरली काम आता है, क्योंकि एजुकेशन काउंसलिंग के जो थ्रू ही आप किसी बच्चे को मार्गदर्शन कर सकते हैं, उसको निर्देश दे सकते हैं कि क्या उसको करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि शिक्षा के क्षेत्र में गाइडेंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। इसके ज्ञान के बिना अध्यापक अपने छात्रों को उचित निर्देश नहीं दे सकेगा और क्योंकि शैक्षणिक निर्देशन के लिए मनोविज्ञान के सिद्धांत के ज्ञान अति आवश्यक है। तो मनोविज्ञान के जो आ, मनोविज्ञान के जो सिद्धांत हैं वो जानना बहुत जरूरी है एक शिक्षक के लिए। फिर इसके अंदर हमें समझा सिखाया जा इस, इसका scope है साइकोलॉजी ऑफ टीचिंग। ये जो पढ़ाने का साइकोलॉजी वो क्या होती है, एक पढ़ाया कैसे जा सकता है, कैसे टीचर एक सक्सेसफुल, जैसे अगर हम बच्चों को पौधा मानते हैं तो टीचर एक माली हो गया या गार्डनर हो गया, तो एक टीचर सक्सेसफुल गार्डनर कैसे बन सकता है, कैसे बच्चों को वो सोसाइटी के लिए प्रिपेयर करता है और ये कैसे वो बच्चों को वो ज्ञान दे जो उसके लिए प्रैक्टिकल लाइफ में काम आएगा। तो ये है साइकोलॉजी ऑफ टीचिंग कि बच्चा कैसे साइकोलॉजी टीचिंग के अंदर, टीचिंग की साइकोलॉजी कैसे बच्चे के विकास के अंदर हेल्प कर सकती है। फिर बच्चे के चरित्र का निर्माण होता है जिसको हम कहते हैं डेवलपमेंट ऑफ कैरेक्टर, ये भी इसी का पार्ट है। अगर Educational Psychology अच्छे से पढ़ी हुई होगी टीचर्स ने या समझी हुई होगी तो बच्चे के चरित्र का निर्माण अच्छे से कर सकते हैं। फिर आता है स्टडी ऑफ बिहेवियर। अब Educational Psychology में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती है जिसका सॉल्यूशन Educational Psychology में मिलता है, जैसे कि बिहेवियर प्रॉब्लम्स होती है, लर्निंग प्रॉब्लम्स होती है, इंडिविजुअल प्रॉब्लम होती है। ये सारा Educational Psychology के अंदर कवर होता है कि कैसे हम बिहेवियर के प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं, कैसे हम जो बच्चे की लर्निंग प्रॉब्लम आती है उनको सॉल्व कर सकते हैं और कैसे अलग अलग व्यक्ति के अंदर जो अलग अलग समस्याएं होती हैं उनको सॉल्व कर सकते हैं। तो बिहेवियर जो स्टडी होती है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टडी है इसके अंदर। अब हम बात करते हैं attention के ऊपर। अब attention मतलब ध्यान, ठीक है।
Attention is a motivated process. It is commonplace observation that some stimuli affect us more than other. अब कुछ attention मतलब क्या होता है? ध्यान। कुछ चीजें ऐसी होती है जो हमारा ध्यान ज्यादा आकर्षित करती है दूसरे चीजों के कंपैरिजन में। कुछ चीजों के ऊपर मेरा जल्दी से ध्यान चला जाएगा, कुछ चीजों के अंदर हम मेरा ध्यान इतना जल्दी नहीं जाएगा, क्योंकि हम रूटीन में भी आप देखिए कि हम आसपास के इर्द गिर्द हम कितनी चीजें देखते हैं और कितनी चीजें हमारा ध्यान आकर्षित करती हैं। ठीक है, तो जैसे कि कभी आप जिनको अगर मूवीज बहुत पसंद है तो वो जब रोड पे जाएंगे तो उनको मूवीज के पोस्टर बहुत अट्रैक्ट करते हैं। किसी को अगर म्यूजिक बहुत पसंद है तो जहां भी म्यूजिक चल रहा चल रहा होगा उसका ध्यान अचानक से उधर किसकी तरफ जाएगा। तो ये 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 चीज दर्शाती है कि जो मनुष्य होता है वो जो आसपास के वातावरण से हमें जो स्टिमुलाई मिल रही है उसके अंदर से सेलेक्ट करता है कि उसको किसके ऊपर अपना ध्यान देना है और किसके ऊपर ध्यान नहीं देना है। तो ये ये जो टेंडेंसी है ये हम बताता है कि ये एक मोटिवेशनल प्रोसेस है, जिससे हम प्रेरित होते हैं, जिस चीज को हम ध्यान देना चाहते हैं उसी के ऊपर हम ध्यान देंगे। अब attention बहुत दिखती बात है कि attention जो आपका प्रभावित होता है वो आपकी रुचि से प्रभावित होता है, आपके एटीट्यूड से प्रभावित होता है, आपके सेट से प्रभावित होता है। और ये एक बहुत सेलेक्टिव प्रोसेस है जो कि मोटिवेटेड होता है। ये आप सेलेक्ट करते हैं कि मुझे किस चीज़ पे ध्यान देना है या नहीं देना है। अब रॉस की अगर डेफिनेशन की बात करें तो रॉस ने बताया है कि ध्यान विचार के किसी वस्तु को मस्तिष्क के सामने स्पष्ट रूप से उपस्थित करने की प्रक्रिया है। Attention is a process of getting an object of thought clearly before the mind. अब इसी तरह से अलग अलग ने डबलिन डबलिन ने एक परिभाषा दी है कि किसी दूसरी वस्तु के बजाय एक ही वस्तु पर चेतना का केंद्रीकरण ध्यान है। हम बहुत सारी चीजों को छोड़ के किसी एक चीज की तरफ अगर ध्यान दें तो वो ही attention है। जैसे अभी आप मेरा ये वीडियो देख रहे हैं तो आपके इर्द गिर्द भी बहुत सारी चीजें हो रही होगी, पर आपका ध्यान सिर्फ इस वीडियो के ऊपर है, मेरी बात पे सुनने पे ध्यान देना है, तो यही attention है। आपने दूसरी सारी चीजों को इग्नोर कर रखा है, चाहे वो दूसरे आसपास के वातावरण से आपको कुछ आवाजें सुनाई दे रही होगी या आसपास के आपके आपके पास से कोई निकल रहा होगा, पर हमने अपने attention को फोकस कर रखा है इस वीडियो के ऊपर या मेरी आवाज के ऊपर। तो यही बेसिकली attention है। अब attention के डिटरमिनेंट्स कैसे होते हैं, attention कैसे इफेक्ट हो जाता है। अब सबसे पहला होता है नेचर ऑफ स्टिमुलाई। वो क्या चीज है जो मेरे ध्यान को आकर्षित कर, कर रही है, किस चीज से मेरा ध्यान प्रभावित हो रहा है। ठीक है, नेचर, उसका नेचर कैसा है। ध्यान केंद्रित वस्तु की प्रकृति पर निर्भर करता है। छोटे बच्चों का जैसे ध्यान होता है वो रंगीन रंग बिरंगी वस्तुओं पर बहुत आराम से जाता है, कलरफुल चीजें, तो ये ये चीज भी आपके ध्यान को इफेक्ट करती है। फिर आता है इंटेंसिटी। इंटेंसिटी मतलब होता है तीव्रता, कि किस इंटेंसिटी से आवाज आई है। ऑब्वियसली जैसे अभी आप, आप बात कर रहे हो और मैं आपके पास कोई बहुत जोर से आवाज आए तो आपका ध्यान उधर जाएगा ही जाएगा, या आपकी आंखों के ऊपर जोर से रोशनी फेंकी जाए तो भी आपका ध्यान जाएगा ही जाएगा। तो इंटेंसिटी कितनी है, तीव्रता कितनी है उस चीज की, तो ये भी आपके ध्यान को इफेक्ट कर सकती है। ये अभी जो मैं आपको बता रहा हूँ ये एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं जो बाहर हैं, आपके बाहर के बाहरी जो फैक्टर्स होते हैं उनके ऊपर बात कर रहे हैं।
फिर हम बात करते हैं साइज ऑफ द स्टिमुलाई, मतलब जो चीज आपके सामने आ रही है उसका आकार कितना बड़ा है। हमारा ध्यान छोटी वस्तुओं की अपेक्षा बड़ी वस्तु, बड़े आकार की वस्तुओं की ओर जल्दी जाता है। चौराहों पर बड़े-बड़े विज्ञापनों की जो होर्डिंग लगाए होते हैं वो इसीलिए लगाए जाते हैं ताकि हमारा वो बड़ी चीज देख के हमारा ध्यान उसकी तरफ आकर्षित हो। फिर आपका ध्यान आकर्षित होता है लोकेशन के ऊपर, वो कहाँ लगा हुआ है। देखिए हम अक्सर रोड के ऊपर भी अगर हम निकलते हैं तो हम देखते हैं कि अगर कोई चीज़ बहुत साइड में लगी हुई है तो हमारा ध्यान नहीं जाएगा। अगर आपने अखबार पढ़ते हैं, न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, तो न्यूज़पेपर के सेंटर के अंदर जो चीज़ होगी, जो बीच में चीज़ होगी, उस पर हमारा ध्यान जल्दी जाएगा, बनिस्पत की उन चीज़ों पर जो छोटे अक्षरों में साइड में लिखी हुई है। ठीक है, तो इससे भी हमारा ध्यान आकर्षित होता है। फिर आता है कांस्टेंट, कोई चीज कितनी देर तक रिपीटेशन में चल रही है उससे भी हमारा ध्यान आकर्षित होगा। उदाहरण के तौर पे अगर कोई बात बार-बार दोहराई जाए तो स्वाभाविक तौर पे आपका ध्यान आकर्षित होगा। जैसे कि बच्चों को ध्यान को केंद्रित रखने के लिए शिक्षक मुख्य बातों को दोहराते रहते हैं, उसको बार-बार रिपीट करते रहते हैं कि वो चीज़ वो कंटिन्यूअसली बार-बार जब बोलेंगे तो उसकी वजह से उनका ध्यान आकर्षित होगा। अगर आप किसी को बुलाना भी है तो आप अगर उसको एक आवाज़ देते हैं तो वो शायद आपका ध्यान बात ना सुने, पर अगर रिपीटेडली अगर कोई आपका नाम लेगा तो आपका ध्यान आकर्षित होगा ही होगा। इसी तरह से जो रिपीटेड बात होती है उससे भी आपका ध्यान आकर्षित होता है। फिर आता है चेंज। देखिए विद्यालय में शोर होना साधारण बात है, पर यदि उसके किसी भाग में लगातार जोर का शोर होने, होने के कारण वातावरण परिवर्तन हो जाता है तो सबका ध्यान आकर्षित होता है। जैसे कि अभी एकदम शांति है और एकदम से कुछ चेंज हुआ, इस वातावरण में कुछ चेंज हुआ किसी भी प्रकार का, तो उससे भी आपका ध्यान आकर्षित होगा। इसके आता है आइसोलेशन ऑफ द स्टिमुलाई। अब ये जो आइसोलेशन ऑफ द स्टिमुलाई है, ये होता है कि अगर एक आदमी अकेला बैठा है पार्क के अंदर, होटल के अंदर, तो वो दूसरों का ध्यान आकर्षित करेगा। अगर एक स्टूडेंट पूरी क्लास को छोड़कर कॉर्नर में जाके अकेला बैठा है तो अभी वो अपना आपका, आपका ध्यान आकर्षित करेगा। इसी तरह से आइसोलेशन भी एक बाह्य फैक्टर है जो आपके ध्यान को आकर्षित करने में रोल प्ले करता है। तो ये कुछ फैक्टर्स थे जो आपके ध्यान को आकर्षित करते हैं। इसके अलावा अवधि भी एक फैक्टर होता है जो आपके ध्यान को आकर्षित करता है। मूवमेंट होता है, गति, जो चीज़ चल रही है, रुक रही है, अगर रुकती चीज़ चलने लग जाए, चलती चीज़ रुक जाए, तो अभी वो आपका ध्यान आकर्षित करेंगे। फिर कोई सीक्रेसी है, कोई नई चीज़ अचानक से आपके सामने आई जिसको आपने पहले कभी नहीं देखा हो, तो अभी वो आपका ध्यान आकर्षित करेगी। नवीनता, कोई रहस्य की बात अगर बताई जाए तो भी अगर आपका ध्यान आकर्षित करेगी। यदि दो मनुष्य सामान्य रूप से बातचीत करते हैं तो आपका ध्यान आकर्षित नहीं होगा, पर वो जैसे ही कुछ कानाफूसी करने लगेंगे या धीरे से बोलने की कोशिश करेंगे तो हमारा ध्यान उसको उसकी तरफ आकर्षित होगा। तो ये कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स थे, बाहरी फैक्टर्स थे जो आपके ध्यान को आकर्षित करते हैं। इसके अलावा कुछ इंटरनल फैक्टर्स हैं वो भी आपके ध्यान को आकर्षित करते हैं, जिसमें है सबसे पहले interest, रुचि। ध्यान के केंद्रीकरण का सबसे मुख्य आधार हमारी रुचि है।
इस संबंध में भाटिया ने लिखा है कि व्यक्तिगत दशाओं दशाओं को एक शब्द रुचि से व्यक्त किया जा सकता है। हम उन्हीं वस्तुओं का ऊपर ध्यान देंगे जिनमें हमारी रुचि है। अगर किसी को क्रिकेट में interest है तो क्रिकेट की तरफ ध्यान देगा, किसी को पिक्चर में interest है तो पिक्चर की तरफ ध्यान देगा। तो रुचि एक बहुत बड़ा फैक्टर है, हमारा इंटरनल फैक्टर है, आंतरिक जो फैक्टर जिसको हम बोलते हैं वो है रुचि। फिर होता है उसके बाद होता है बेसिक ड्राइव्स। हमारी जो बेसिक इंस्टिंक्ट्स है, जो बेसिक ड्राइव्स हैं, उसके ऊपर मूल प्रवृत्तियां जिसको हम बोलते हैं, एक मुख्य आधार मूल प्रवृत्तियां होती है। यही कारण है कि विज्ञापनों के प्रति लोगों का ध्यान आकर्षित करने के लिए काम प्रवृत्ति का सहारा लिया जाता है। अगर विज्ञापन में सुंदर युवतियों का चित्र बनाया जाएगा तो आप उसकी तरफ जल्दी आकर्षित होंगे, उसको जल्दी देखेंगे। इसी प्रकार जो आपके बेसिक ड्राइव्स हैं, जो मूल प्रवृत्तियां हैं, उसके अंदर खुशबू आती है, खाने की अगर भूख लगी है तो अगर खाने की खुशबू आएगी तो आप उसकी तरफ आकर्षित होंगे ही होंगे। ये सारी हमारी बेसिक ड्राइव्स है, यानी मूल प्रवृत्तियों के अंदर आता है। फिर इसके अंदर आता है आपका मेंटल सेट, यानी कि आपका मस्तिष्क का जो माइंड सेट है, या जिसको हम बोलते हैं कि आपका मेंटल सेट जिसको कह सकते हैं, या मानसिक सेट जिसको हम कह सकते हैं, वो आता है। अब इसमें माइंड सेट के अंदर आता है कि हमारे मस्तिष्क के जिस समय विचार सर्वप्रथम होता है उस समय उस उसी से संबंधित बातों की ओर ध्यान आकर्षित होगा। यदि हमारे मस्तिष्क में अपने किसी रोग का विचार है तो समाचार पढ़ते समय हमारा ध्यान औषधियों के विज्ञापन पे जाएगा, या फिर मेडिकल्स की जो पोस्टर होंगे या ऐड होंगे उनकी तरफ हमारा ध्यान जाएगा। फिर आता है इसके अंदर एम। हमारा जो मकसद होता है, हमारा जो एम होता है, वो भी हमारे ध्यान को आकर्षित करने के अंदर बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। हमारा एम क्या है? अगर कोई चीज़ ऐसी है जो हमारे एम के इर्द गिर्द है, ठीक है, तो हमारा ध्यान उसके ऊपर बिल्कुल इमीडिएटली चला जाएगा, तुरंत प्रभाव से हम उसके ऊपर ध्यान देना शुरू कर देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है मीनिंग, यानी कि मतलब। अगर कोई मीनिंगलेस बात होगी, मीनिंग ऐसी कोई बात हो रही है जो जिसका कोई अर्थ है, जिसका कोई मतलब है, जिससे हम कुछ सीख सकते हैं, तो उसके ऊपर हमारा ध्यान जल्दी जाएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल, अगर कोई बंदा तमिल में बात कर रहा है और आप पंजाबी हो, आपको समझ में नहीं आती है तमिल, तो आपकी आपका ध्यान उसकी तरफ जाएगा ही नहीं, क्योंकि वो एक मीनिंगलेस है, उसका कोई मतलब नहीं निकाल पा रहे हैं आप। फिर आता है हैबिट। हैबिट मतलब आदत। ध्यान के केंद्रीकरण की का एक आधार व्यक्ति की आदत है। जिस व्यक्ति को चार बजे टेनिस खेलने की आदत होती है, उसका ध्यान तीन बजे से ही उस पर ध्यान केंद्रित हो जाता है और वो तैयारी करना शुरू करता है कि चार बजे मुझे टेनिस खेलने जाना है। इसके बाद आता है इमोशंस। इमोशंस, हमारे जो भावनाएं हैं वो भी हमारे ध्यान को आकर्षित करने में बहुत प्ले बड़ा रोल प्ले करती है। अब जो दिन भर में हम जो एक्सपीरियंस करते हैं, हम जो इधर उधर चीज़ें देखते हैं, कुछ अगर किसी का किसी ने बहुत प्यार से हमसे बात की या कोई बहुत अच्छे से बात कर रहा है जो हमारे इमोशंस को टच कर रहे हैं, तो अभी हमारा ध्यान उसकी तरफ आकर्षित होगा। जैसे बहुत सी बार हमने नोटिस किया है कि अगर कोई मूवी चल रही होती है, वैसे तो आप मूवी नहीं देखते, पर अगर कोई बहुत इमोशनल सीन मूवी में चल रहा है, कोई बहुत भावुक सीन बहुत चल रहा है, तो हमारा ध्यान वो थोड़े टाइम के लिए अपनी तरफ आकर्षित कर सकता है, हम उस चीज़ को देखने लग जाएंगे।
इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका पास्ट एक्सपीरियंसेस। पुरानी आपकी जो पुरानी जो पास्ट एक्सपीरियंसेस है वो भी आपके ध्यान को आकर्षित करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। हमारा पास्ट एक्सपीरियंस क्या कहता है कि पिछली बार मैंने ये ऐसी कोई चीज़ की थी या देखी थी तो मुझे फ़ायदा हुआ था, तो अगर वैसी ही कोई चीज़ तुरंत वापस आपकी ज़िंदगी में आती है तो डेफिनेटली वो आपके ध्यान को आकर्षित करेगी ही करेगी। इसके बाद आता है सोशल मोटिव्स। आपके सोशल मोटिव्स क्या हैं वो भी आपके ध्यान को आकर्षित करते हैं। जैसे कि अगर कोई बहुत एनिमल रिलेटेड चीज़ है, कोई सोशल रिलेटेड चीज़ है, तो वो भी आपके ध्यान को आकर्षित करेंगे अगर आप सोशली इंटरेस्टेड हैं तो। तो ये कुछ डिटरमिनेंट्स थे इंटरनल और एक्सटर्नल, जिसको हम बोलते हैं बाह्य बाह्य दशाएं और आंतरिक दशाएं, जो आपके ध्यान को आकर्षित करती है। अब हम बात करते हैं attention और interest का क्या संबंध है। जैसे मैंने आपको बताया था कि attention लाने के लिए interest का बहुत बड़ा रोल रहता है। तो अब हम देखते हैं कि interest क्या होता है। देखिए, interest की उत्पत्ति लैटिन शब्द इंट्रेंसी से हुई है और इसका कारण ये एक बहुत महत्वपूर्ण चीज होती है, एक लगाव होता है जिस चीज से रुचि वह प्रेरक शक्ति है जो हमें किसी व्यक्ति, वस्तु या क्रिया के प्रति ध्यान देने के लिए प्रेरित करती है। ठीक है, ध्यान के समान रुचि के भी तीन पहलू होते हैं, जानना, अनुभव करना और इच्छा कर, इच्छा रखना। तो ध्यान और रुचि एक दूसरे से बहुत बहुत अच्छी तरह से आप कह सकते हैं मिले हुए हैं, जुड़े हुए हैं। जैसे attention is a selective act of mind. Attention एक बहुत सेलेक्टिव है, हम चूज करते हैं किस चीज पे मेरा ध्यान देना है, किस चीज पे नहीं देना है। तो उस चीज के ऊपर to attend to a thing is to concentrate on it by removing attention from other things. तो अगर किसी एक चीज के ऊपर आपको ध्यान केंद्रित करना है तो ऑब्वियसली आपको दूसरी चीजों के ऊपर से ध्यान हटाना पड़ेगा। The mind can attend to one thing at a time. Generally आपका दिमाग एक समय में एक ही चीज पे फोकस कर पाता है अच्छी तरह से, अगर हम फोकस करने की बात करते हैं तो। तो दिमाग सेलेक्ट करता है कि मुझे किस चीज पे अटेंड, किस चीज को attention देनी है और किस चीज को attention नहीं देनी है। अब ये जो attention देने का प्रोसेस जो होता है, जो आपका माइंड करता है, वो उसका बेस होता है सिर्फ एक, वो होता है interest, आपकी रुचि। तो आपका दिमाग उन्हीं चीजों पे ध्यान केंद्रित करेगा जिसमें आपकी रुचि होगी। अगर मेरी रुचि नहीं है तो मेरा ध्यान उस चीज की तरफ नहीं जाएगा, और अगर मेरी रुचि है तो मेरा ध्यान उस चीज की तरफ जाएगा। तो अगर हम पढ़ाई की बात करते हैं और आपको बच्चों का attention लेना है पढ़ाई की तरफ, तो आपको बच्चों के अंदर पढ़ाई के प्रति रुचि क्रिएट करनी पड़ेगी। आपको रुचि, बच्चे के अंदर अगर रुचि होगी पढ़ाई के लिए, तभी वो पढ़ाई के प्रति अपनी interest शो करेगा या अपना ध्यान दे पाएगा पढ़ाई के ऊपर। किसी विषय में छात्र की रुचि उत्पन्न करने के लिए शिक्षक को छात्र के बारे में कुछ बातें, विषय के बारे में बहुत सी बातें जाननी जरूरी होती हैं। तो आप जब बच्चे के अंदर किसी पढ़ाई के लिए interest क्रिएट करना चाहते हैं तो पहले तो आपको बच्चे के बारे में पता होना चाहिए और फिर आपको उस सब्जेक्ट के बारे में पता होना चाहिए, तभी आप उस बच्चे के अंदर किसी सब्जेक्ट के लेकर interest क्रिएट कर पाएंगे और उस सब्जेक्ट के लिए अगर बच्चे को interest होगा तभी बच्चे, बच्चा उस सब्जेक्ट पे attention दे पाएगा।
तो आज हमने जो सब्जेक्ट कवर किया है उसमें मुझे उम्मीद है कि आपको कुछ ये हेल्पफुल रहा होगा वीडियो, आपको कुछ मदद मिली होगी। और ये Educational Psychology का बेसिकली आपका जो Paper 5 है उसका चैप्टर 1 और 2 मैंने कवर करने की कोशिश की है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जो इसमें आए। इसके अलावा बहुत चीज़ें होती हैं कि बच्चों के attention को सिक्योर करने के तैयार मतलब तरीके कौन-कौन से हैं, वो भी एक अच्छा क्वेश्चन बनता है, तो आप वो भी देख सकते हैं बुक के अंदर, जिसमें लेसन प्लान की प्रिपरेशन करनी होती है, बच्चे का interest देखना होता है, वो सब चीज़ें हैं। वातावरण को बहुत शांत रखने की ज़रूरत है, तो उसको तो आप गो थ्रू करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगी। अगर आपको ये चैनल, ये टॉपिक अच्छा लगा हो और आपको हमारा चैनल पसंद है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा ताकि और लोगों को भी फ़ायदा हो। धन्यवाद, thank you.